आपने उड़द दाल और चावल का DOSA तो खाया ही होगा, लेकिन आज शेयर करेंगे लाल MASOOR DAL ka DOSA। और इसे मैंने तीन से चार घंटे के लिए भिगो लिया था, बिना भिगोए भी आप इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, जब ये अच्छे से तीन से चार घंटे तक भिगो लेने के बाद इसने काफ़ी पानी पी लिया है। अब इसे धो लेने के बाद मैंने इसे जार में डाला है, साथ में डाला है दो साबुत लाल मिर्च, थोड़ा सा अदरक डाला है इसमें, थोड़ा सा और पानी ऐड किया है और इसे ग्राइंड कर लिया है। सो कुछ इस तरह से आपको ग्राइंड कर लेना है। अब इसे एक बड़े से बोल में मैंने निकाल लिया है और इसमें ऐड किया है मैंने खाने वाले चम्मच से पाँच टेबलस्पून सूजी। और इसे बिना पानी डाले सबसे पहले मिक्स कर दिया और मिक्स करने के बाद कवर कर दिया पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट के बाद ये कुछ ज़्यादा ही गाढ़ा हो गया, तो अब इसमें मैंने ऐड किया है पानी थोड़ा थोड़ा करके, जितना कि जिस तरह से DOSA बनाया जा सके उस तरह का इसका इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है। तो नमक भी डाला है अभी इसमें, मिक्स कर दिया अच्छे से, थोड़ा थोड़ा करके मैंने इसमें और पानी डाला। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ इनो। तो ठीक जैसे ही आप DOSA बनाने को तैयार हो उसी टाइम में आप थोड़ा सा पहले ही इनो डालें। और इनो डाल के थोड़ा सा पानी इसके ऊपर डाला है और मिक्स कर दिया सबसे पहले अच्छे से, बहुत ज़्यादा उसके बाद नहीं फेंटना है इसे, बस मिक्स कर देना है। और तवा को पहले से ही गर्म कर लेना है। सो तवा काफ़ी गर्म हो गया, फिर यहाँ पे थोड़ा सा तेल डाला है सरसों का, इसे अच्छे से मैंने इसके ऊपर फैला दिया है। और उसके बाद पानी के छींटे मारे हैं, फिर इसे पोंछ देना है, यानी किसी कपड़े से या टिश्यू पेपर से। उसके बाद पूरे लैडल भर करके इसके ऊपर डालें और इस तरह से तब लैडल से आप इसे स्प्रेड करें। चाहे तो किसी कटोरी से भी अगर आप ये बैटर डालेंगे उससे भी फैलाएंगे तब भी ये banega। अब इसे सबसे पहले ऊपर से और थोड़ा सा चारों तरफ से मैंने सरसों का तेल और भी डाल दिया और इसे बिल्कुल क्रिस्प होने तक पकाया। ऊपर से मैंने रोस्टेड जीरा पाउडर और काली मिर्च का पाउडर डाला। आप चाहे तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं, कुछ और भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा ऊपर से काला नमक भी डाला, लाल मिर्च भी डाली है। सो जैसे DOSA बनता है masala dosa, जैसे आप ऊपर से आलू वगैरह भी जो मिक्सचर होता है वो भी डाल सकते हैं। एक तरफ से जब क्रिस्प हो गया तो इसे मैंने निकाल लिया है। सो अभी तक अगर नहीं ट्राई किया होगा तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आपको ये बहुत ही आसानी से आप इसे बना भी पाएंगे। recipe अगर आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे लिए इसे आगे भी शेयर करें और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते रहें Satya At Kitchen पर, देखते रहें नई नई रेसिपीज़। Thanks for watching.